हेलो एंड जय हिंद टू you all. मेरा नाम है विक्रम और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का SSCBEE में। सो गाइस, कुछ करंट न्यूज हैं, कुछ वेरियस इंडेक्सेस हैं, अवार्ड्स हैं। तो गाइस ये न्यूज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप दे रहे हो CDS का एग्जाम, NDA का एग्जाम, SSC का कोई भी एग्जाम हो, तो वहां पे आपने देखा है कि करंट का कितना ज्यादा वेटेज रहता है। तो गाइज उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कुछ आपके लिए आज current affairs लाया हूं और उसको हम कुछ डीपली एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं हमारा पहला। तो guys seventy third Emmy award 2021 announced. तो ये Emmy अवार्ड्स क्या होते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल ये Emmy अवार्ड्स जैसे कि जो टेलीविजन का क्षेत्र है यूएस में, तो उसके क्षेत्र में ये दिया जाता है। तो यहाँ पे इसका जो सेरेमनी थी वो हेल्ड हुई थी September 19 2021 को, ठीक है। कहां पे होती? लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में। अब यहाँ पे ये जो मैंने लिखे हैं यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है best drama series, best comedy series, best actor comedy, best actor drama, यही सब पूछे जाते हैं। और यही वो क्वेश्चन होते हैं जो हमारे लिए थोड़ा याद करना भी मुश्किल होता है, क्योंकि इतने वेरियस नाम होते हैं और साथ ही साथ में जो डिफरेंट नेम्स होते हैं। तो ये भी आपने देखना है कि जो आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज है इसके लिए जो अवार्ड मिला है द क्राउन को मिला है। मैंने आपको बताया है कि ये टीवी सीरियल्स हैं, पहली बात तो ये आपने याद रखना है, ये मूवीज नहीं है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग कॉमेडी सीरीज तो ये हो गया आपका Ted Lasso. Outstanding actor comedy के लिए दैट इज जैसन सुडिकिस, ये है टेड लैसो के, यानी कि इसके। आउटस्टैंडिंग एक्टर ड्रामा, तो ड्रामा के लिए मिला है जोश ओ'कॉनर को, तो ये है ड्रामा के लिए। अब एक्ट्रेस, आउटस्टैंडिंग एक्ट्रेस कॉमेडी के लिए मिला है जीन स्मार्ट को, ये है हैक्स की, यानी कि जिस पर्टिकुलरली ये ड्रामा सीरीज में काम करते हैं that is Hacks. Outstanding actress drama ये होगी ओलिविया कॉलमैन, जो कि द क्राउन, द क्राउन ये है आपका बेस्ट ड्रामा सीरीज, इसकी क्या है एक्ट्रेस भी है। तो गाइज ये बेसिकली यहाँ पे क्या है, सारा का सारा टीवी सीरियल्स हैं, उसी के लिए मिलते हैं। जैसे आपका ग्रैमी आपने सुना होगा, तो ये होता है एमी, आप इसे ग्रैमी से कोरिलेट मत करना, that is Grammy and this is Emmy, ठीक है। कहां पे हुआ था ये याद रखना आप, लॉस एंजलिस। और यहाँ पे ये कब हुआ था ये भी याद रखना है, और ये किस लिए दिया जाता है वो भी याद रखना है। तीनों मैं आपको बता चुका हूं। अगला आएगा ग्लोबल GoalKeeper Award. ये अवार्ड आपको पता है ये बहुत फेमस था, ये पिछले साल काफी फेमस था। क्यों? क्योंकि ये नरेंद्र मोदी जी को मिला था, ठीक है, इसलिए फेमस था। तो यहाँ पे आपको पता है Bill and Melinda Gates Foundation, हालांकि ये अभी भी चल रहा है, ठीक है, ये फाउंडेशन है, ये देता है ये अवार्ड, ग्लोबल GoalKeeper Award देता है। तो इन्होंने ये एनुअल GoalKeeper Award की घोषणा की है। तो ये जो फाउंडेशन है ये जो आपका अवार्ड मिलता है ये goalkeeper is the foundation campaign, यानी कि जो ये मिल, ये जो Bill and Melinda Gates Foundation है, इसका एक कैंपेन चल रहा है, गोलकीपर कैंपेन, जो भी विश्व को बचा रहा है किसी भी चीज से, किसी भी स्थिति से बचा रहा है, दैट इज गोलकीपर। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यानी कि एसडीजी, ये एसडीजी में आपका एजुकेशन, पोवर्टी एलिवेशन, बहुत चीजें आती हैं, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। तो ये जो 2021 का ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड है ये मिला है फुमजिले मलाम्बो निगुका को। ये क्या थी, ये क्या थी? तो ये फॉर्मर यूएन की क्या थी, अंडर सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, अंडर सेक्रेटरी जनरल और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थी यूएन वुमेन की, यूएन मैन और वुमेन, ठीक है, ये दो पार्ट्स हैं। तो यूएन जो वुमेन थी, यूनाइटेड नेशन की जो वुमेन थी, उसकी ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रह चुकी है और अंडर सेक्रेटरी रह चुकी है सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन की। अब इन्होंने बहुत से काम किए हैं, जैसे कि आपका जेंडर इक्वालिटी के ऊपर काम किया है, और इन्होंने पर्टिकुलरली एडवोकेट किया है कोविड नाइनटीन के सिनेरियोज को, जिसमें कि स्थिति इतनी खराब हुई कि जो इंपैक्ट पड़ा है वुमेन्स और गर्ल्स पे, ये बहुत ही ज्यादा खराब पड़ा है। इन्होंने ऐसा कहा है कि जो पेंडेमिक आया था कोविड नाइनटीन का, उससे जो स्थिति थी, जो एजुकेशन थी, वो खराब हुई है वुमेन्स की और गर्ल्स की, तो मैं उसको एडवोकेट करती हूँ, लोगों को जागरूकता फैलाती हूँ, तो उस पर इन्होंने काफी काम किया, तो इसीलिए ये, इनको ये मिला भी है, ठीक है। अगला आएगा आपका Global Innovation Index. इनोवेशन क्या होता है, आप कौन कौन से नए इनोवेशन कर रहे हो, तकनीकी कौन सी कौन सी ला रहे हो, ठीक है। तो Global Innovation Index 2021 का, इसमें इंडिया का रैंक 46 है, पिछले बार 48 था, तो यहाँ पे खुशखबरी वाली बात है। 46 मिला है Global Innovation Index को, जो कि कौन रिलीज करता है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यूआईपीओ। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं जीआईआई। अब ये पर्टिकुलरली क्या करता है कि ये इनोवेशन परफॉर्मेंस देखता है कि उस देश में कितना इनोवेशन हो रहा है। तो ये 132 कंट्रीज का टोटल क्या करता है, परफॉर्मेंस चेक करता है, उनकी इकोनॉमिक्स देखता है, और एक तरीके से कुछ पैरामीटर्स होते हैं, एजुकेशन भी इसमें एक पैरामीटर का एक पर्टिकुलर उसमें एक रिसोर्स है, तो ये सब चीजें चेक करता है, उसके बाद इसमें रैंकिंग दी जाती है। कुल मिला के 80 इंडिकेटर है, ठीक है। तो ये इनोवेशन देखते हैं, यहाँ पे पॉलिटिकल एनवायरनमेंट देखते हैं कि यहाँ का जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है कैसा है, लोग दब के तो नहीं रह रहे हैं, उनके राइट्स कैसे चल रहे हैं, एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजनेस, उनका बिजनेस सही तरीके से चल रहा है नहीं चल रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि रेल, रोड, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन कैसा है, ठीक है या नहीं है। तो ये कुछ सारे पैरामीटर्स हैं, इन सभी पैरामीटर्स के बाद इसको ये रैंकिंग दी जाती है। फर्स्ट नंबर में आपको पता है स्विट्जरलैंड है, सेकंड में आपका स्वीडन है, थर्ड में आपका यूएस है, फोर्थ में आपका यूके है, फिफ्थ में आपका रिपब्लिक ऑफ कोरिया है, ठीक है, साउथ कोरिया मानेंगे आप इसको। फोर्थ फोर्टी सिक्स हो गया आपका इंडिया। हालांकि आपको ये जान के खुशी होगी कि 48 था पिछले बार, दो, दो रैंक हमने क्या करा है, जंप करा है, ठीक है। फसाई की ठीक है, फसाई की third state food safety index की जो एक तरीके से रिपोर्ट है वो रिलीज कर दी गई है। यहाँ पे आपने इस चीज को ध्यान देना है। क्या हो गया गाइस, जैसे भारत के हर सेक्टर में एक रेगुलेटरी बॉडी होती है, उसी प्रकार से फूड सेक्टर में पैकेज फूड फैक्टर जो हमारा सेक्टर है उसमें ये फसाई क्या है, एक तरीके से रेगुलेटर है। जैसे कि आपका बैंकिंग में कौन हो जाएगा, बैंकिंग में आरबीआई। जैसे कि आपका स्टॉक मार्केट के लिए क्या हो जाएगा, सेबी हो जाएगा। जैसे कि आपका टेलीकॉम के लिए कौन हो जाएगा, ट्राई हो जाएगा। इंश्योरेंस सेक्टर का हो जाएगा आईआरडीएआई, पेंशन फंड का हो जाएगा पीएफआरडीआई। तो यहाँ पे आपने इसको ध्यान देना है कि जो हमारा प्रोसेस फूड, ठीक है, एक तरीके से पैक्ड फूड, कुरकुरे हो गया, लेज हो गया, कुछ भी चीज जो पैक्ड में आ रहा है उन सब चीजों के स्टैंडर्ड चेक करना, ये काम होता है फसाई का। ठीक है, food safety standard authority of India. ठीक है, यूनाइटेड जो यूनियन मिनिस्टर है जिसके अंडर में ये आता है एक तरीके से फसाई, वो है फैमिली वेलफेयर। एक तरीके से यहाँ पे आप फूड एग्रीकल्चर का ही मान सकते हो। तो ये हो गया आपका हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। कौन है मिनिस्टर? मनसुख मांडविया। ये नए बने हैं, यहाँ पे इस चीज पे आपने ध्यान देना है। अभी जो कैबिनेट रिशफल हुआ था 19 ऑफ जुलाई 2021 को, तो उसमें इनको ये नया पदभार मिला है। तो इन्होंने फसाई की third state food safety index को क्या करा है, एक तरीके से रिलीज किया है। और इसमें कुछ इन्होंने बताया स्टेट की रैंकिंग। तो बड़े स्टेट्स जो हैं, बड़े स्टेट्स में बड़ी प्रॉब्लम्स भी होंगी, ये आपको पता है, छोटे स्टेट में छोटी प्रॉब्लम्स होती है। तो बड़े स्टेट में अगर हम बात करें तो सबसे फर्स्ट रैंक सबसे अच्छा किसको मिला है सेफ्टी इंडेक्स में? गुजरात को मिला है। यहाँ के लोगों, यहाँ के जो प्रोसेस फूड है बहुत अच्छा है। सेकंड में केरला, थर्ड में तमिलनाडु। अगर मैं छोटे स्टेट्स की बात करूं तो फर्स्ट में मिला है गोवा को, इनका प्रोसेस फूड अच्छा है, मेघालय को, देन मणिपुर को। अगर मैं बात करता हूँ यूनियन टेरिटरीज की तो जे के फर्स्ट में, अंडमान एंड निकोबार सेकंड में और न्यू दिल्ली थर्ड में। यानी कि जो इनका प्रोसेस फूड है, पैक्ड फूड है, उसकी क्वालिटी के हिसाब से इनको रैंकिंग दी गई है। तो यहाँ पे ये जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए, गुजरात, गोवा और जे के, जो इनको पर्टिकुलर इनकी कैटेगरी में फर्स्ट रैंक मिला है। ठीक है, लास्ट है हमारा गाइस Prime Minister मोदी जी की यूएस की विजिट। सबसे पहले जो उन्होंने मुलाकात करी वो कमला हैरिस से करी, जो कि यूएस की वाइस प्रेसिडेंट है, भारतीय मूल की है। तो भारतीय मूल की होने के कारण भारत को यह लगता था कि वो भारत के लिए कुछ फेवर करेंगी। ठीक है, तो भारत इस पक्ष से भी वहां पे गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो हाई लेवल डेलीगेशन है consisting of NSA Ajit Doval, national security adviser, ठीक है, national security adviser Ajit Doval उसमें थे। सीनियर ऑफिशियल थे कौन? हर्षवर्धन श्रृंगला, ये भी इनके साथ गए थे, इनकी कमेटी में, जिस कमेटी में ये वहां पे मिलने गए थे अपने साथ जो ऑफिशियल लेके गए, that is national security adviser Ajit Doval. अब ये प्राइम मिनिस्टर मोदी की ये फर्स्ट विजिट थी, फर्स्ट विजिट थी जब ये कोविड नाइनटीन पेंडेमिक आउटब्रेक हुआ था, उसके बाद जो अभी आउटब्रेक के बाद फिर आपको पता है यहाँ पे बहुत सारे कर्फ्यू लगे हैं, ठीक है, लॉकडाउन्स लगे हैं। तो उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की ये जो फर्स्ट विजिट है वो कहाँ पे थी, सीधा यूएस में थी। अब ये इनका दो भी दो चीजें थी यहाँ पे कि इनको जनरल डिबेट में भाग भी लेना था, 76 session of United Nation General Assembly, तो जो होनी थी 25 सितंबर को न्यूयॉर्क में। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, अभी आपको पता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का अध्यक्ष August में कौन बना था, ये बना था इंडिया। तो उससे रिलेटेड भी भारत को वहां पे होना बहुत जरूरी था। वहां पे क्या होता है, पूरे देश के एक सौ तिरानवे मेंबर जो है यूनाइटेड नेशन के, वो क्या होते हैं, वहां पे आते हैं, पर्टिकुलरली अपना अपना वहां पे मुद्दा रखते हैं। जैसे कि अभी बताया आपको कि जो आ, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान, उन्होंने कश्मीर का मुद्दा उठाया, तो हमारे जो एक I F S officer हैं उन्होंने उसका करारा जवाब दिया कि आप जो है वो टेररिज्म को बढ़ावा देते हैं, खुद आपने कभी तालिबान को रिकॉग्नाइज नहीं किया और उनके लिए आज आप फंड रेज कर रहे हो, आप लोगों से पैसे मांग रहे हो, उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए कह रहे हो। चाइना के साथ भी यही प्रॉब्लम है। तो हमारे तरफ से जवाब यही था कि आप अगर कश्मीर का मुद्दा उठा रहे हो तो आपको जो चाइना ने वहां पे उइगुर मुस्लिम के साथ में तरीके से एक्सप्लोइटेशन किया है उनका, तो उसके खिलाफ भी आपको आवाज उठानी चाहिए, आतंकवाद के खिलाफ भी आपको आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि आपको आतंकवाद का जनक कहा जाता है। तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो बताई गई हैं। तो गाइज यहाँ पे आपने देखना है यूनाइटेड नेशन का आपको पर्टिकुलर वीडियो आपको मिल जाएगा यूनाइटेड नेशन के साइट में, तो वहां पे अगर आप देखेंगे तो किस प्रकार से भारत का जवाब रहा पाकिस्तान को, तो वो एक देखने योग्य दृश्य था, ठीक है। तो गाइज ये थे हमारे कुछ पांच क्वेश्चंस, पांच एक तरीके से टॉपिक्स थे ये, इनसे ही क्वेश्चन बनेगा जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। This is Vikram Singh signing off.